आपने कभी सूचा है आपके आसपास के काफी लोग बहुत ज़्यादा इफिक्टिव हैं उतना आप नहीं है आपने कभी इसके बारे में सूचा है मैं आपको ऐसा कहूं प्रोड़क्टिव रहना बहुत ज़रूरी होता है अगर आपको लाइफ में इंजॉय करना है फैमिली को ठाइम देना है तो अप्रोड़क्टिव में एसा कर पाता हूं और इतने बेसे सेड्यूल के बाद भी मैं बिडियो बना पाता हूं यह proof है और मैं आज आपको अपना super productive rules मैं वो बताऊंगा जिससे कि मैं ज़्यादा efficient हो पाता हूं और ज़्यादा काम कर पाता हूं मैं अपना वो rules plans आज आपके साथ share करूंगा है है विडिवाड़ी डिस इस सूपर जोगी वेलकम पूदी चैनल अगर आप नहीं है तो मैं बता दूँ दिस इस सूपर जोगी एंड आए में creator entrepreneur और मैं help करता हूं आपको super content बनाने में on different social platforms as well as मैं बताता हूं आपको YouTube के बारे में कैसे काम करता है और बहुत सारे technicals और वीडियो ब्राने में help करता हूं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें पास में इस notification bell उसको जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सकें let's get into it मैं बोलने वाला हूं आपको मेरे पांच तरीके जिससे में अपना productivity अपना efficiency को बढ़ाता हूं तो पहला है always be a man with a plan बिना plan के कुछ भी ना करें सारा कुछ as per plan होना चाहिए मैं हर सुबह especially Monday morning after workout workout करने के बाद मैं plan करता हूं मुझे करना क्या है मैं पूरा इसका एक list बनाता हूं schedule करता हूं अपने task को ताकि मैं track कर सकूं मैं अपने ultimate goal की तरफ बढ़ रहा हूं मैं उसकी तरफ आगे बढ़ रहा हूं वो मैं track कर सकूं तो schedule करना बहुत जरूरी होती है task list को मुझे क्या करना है जब आप अपने सारे task list को schedule करोगे especially अगर आप चाहो तो पूरे week की भी task list को Monday morning को schedule कर सकते हो और जरूत पढ़ने पर हर दिन के सुबह उसको फिर से आप customize कर सकते हो इससे क्या होगा आपकी productivity बढ़ेगी और इससे होगा आपको वह ही circumstances arise हो जाते हैं और हमें वो plan change करना पड़ता है तो contingency plan जरूर होना चाहिए अगर यह नहीं हुआ तो फिर मैं कैसे उसको करूंगा तो यह first है always be a man with a plan इस पर मुझे एक 80 by 20 रूल या जाता है अगर आप 20% time अपना डिबूट करेंगे planning बे तो आपकी 80% productivity बढ़ेगी yes you will enhance your productivity by 80% दूसरी है no multitasking multitasking एक controversial topic है काफी लोग सोचते है multitasking एक skill है जिससे की productivity बढ़ती है लेकिन मेरा मानना कुछ अलग है मुझे पता है काफी लोगों को मैं contradict कर रहा हूं काफी viewpoints को मैं contradict कर रहा हूं but this is my belief multitasking productivity घटाती है आप जब कोई टास्क कर रहे हो जिसमें undivided attention चाहिए creativity कुछ चाहिए और जिसमें काफी analytical skills लग रहा है तो वह hamper करता है जब आप multitasking करोगे तो ऐसे टास्क को undivided attention चाहिए आपको चाहिए जो totally focus होकर उस काम को करें तो ही आपकी productivity बढ़ेगी हाँ छोटे मोटे काम के लिए आप multitasking कर सकते हो बट आप जब कोई important काम कर रहे हो कोई creative काम कर रहे हो जहां पर analytical skills काफी लग रही है तो multitasking avoid करना चाहिए research में भी ऐसा बताया है multitasking से productivity घरती है time waste होता है तो आप कोई जब important काम कर रहे हूं कोई जैसे कि मैंने आपको बताया तो multitasking ना करें इसरा है prioritize आपको हर एक काम को हर एक काम का priority के हिसाब से काम करनी चाहिए मेरा मानना है जब आप fresh हो आपका brain active हो बेसिकली सुबर को रहता है उसमें आप अपना important बड़ा जो काम है जो मुश्किल वाला काम है इसको पहले कर लें क्योंकि fresh रहने पर वो काम हो जाएगा और एक बार जब आपको इपना important बड़ा और मुश्किल वाला काम को पहले कर लेते हैं तो एक confidence build up होता है और एक momentum आ जाता है और उसके बाद आप बाकी सारे काम जो आसान है relatively उसको आसान ही से करते हैं वार आपका दिन अच्छा जाता है इस पर मैं बोलना यह भी चाहूंगा जेनल टेंडेंसी होता है किसी को वही काम को करना चाहते हैं जो कि उनको अच्छा लगता है और यह भी देखा गया है जो काम करने में अच्छा लगता है वह सायद important काम नहीं हो वह आसान काम हो उसमें मज़ा आता है आसान काम है उसमें उतना brain नहीं लगता तो यह एक tendency होत है लेकिन जैसे ही आप आसान आसान काम करोगे आप जब टायड हो जाओगे तो उसके बाद आपको जो important काम थी जो मुश्किल वाला काम था उसको करने के लिए आपके पास एनर्जी नहीं रहेगा इस पर और एक कोशन आता है कैसे डिसाइड करें कौन सा काम important है मुश्किल वाला है प्राइरटी कैसे डिसाइड करें इस पर भी 80 by 20 रूल है 20% of your activities मातर 20% है जो टोटल activities के 20% activities ही 80% result decide करते हैं आप जिद्रा भी activities करते होंगे उसमें से मातर 20% activities आपके जो result का 80% decide करते हैं तो वह 20% काम वह हाइर प्राइरटी वाला काम है और ऐसा करने से benefit ऐसा होता है जब आप कोई project कर रहे हों या किसी कहीं पर अगर आपने deadline set क्या हुआ है तो आप हर एक टास्क को हर एक project को आप time पर करोगे जब आप priority basis पर काम करोगे मुझे तो लगता लाइफ का पूरा पूरा success इसी पर decide होता है कौन सा काम को आप पहले करते हो भले वह आपको अच्छा लगे है ना लगे लेकिन आपको पता हो नहीं यह जो activity अगर मैं करता हूं उससे ज्यादा result होता है तो उसको पहले करने चाहिए चाहिए वह आपको interesting हो मजा है या नहीं है आपकी जब लेकिन यह बात सच है यह काफी overused है लेकिन यह सच है हम काफी ज्यादा distracted हो जाता है जिससे हमारी productivity गढ़ती है अब भी हम जिस में हमारा माइड जो है क्लासिकली कंडिशन हो चुका है आपको साहर याद होगा वह एक्जामपल पैबलॉप डॉक्स वाली जिसको जब हम कुट्टे को चिकन देते थे रोज रोज तो उसके मुझे काफी सलाइवा निकलता था रोज चिकन देते थे उसका मुझे सलाइव निकलता था फिर तीसरा जो एक्ट है उसमें हमने चिकन देने के पहले साथ में बेल भी बजा रिते हैं ऐसा रोज रोज करते रहे और रोज उसको उसको सलाइवा निकलता था चौथे एक्सपरिम्ट में जब उसको चिकन नहीं देकर क्योवल जब घंटी बजाया गया उस उसमें उसको सलाइवा निकलने लगा लेकिन जब की सेगेंड एक्सपरिम्ट में जबने क्योवल गंडे बजाया थी तो उसमें सलाइवा नहीं निकला था उसी प्रकार से हमारा माइंड जो है क्लासिकली कंडिशन हो चुका है ऐसा देखे तो जब से मानव संस्कृती है को अभी है इस डिजितले में उनकी अकी प्रडॉटबी बहुत कंप हो चुकी है बहुत कंप हो चुकी है चारों तरफ सोशल मिडिया हो गया है सबसे बड़ा है तो smart votal हो चुका है करने काम करना पड़ेगा ताकि आप फोकस होकर काम कर सकें जैसकि हमारे पुरवज करते थे सबोस्टिकार में जा रहे हैं तो फोकस होकर सिकार करते थे काम करते हैं बिल्डा और फोन को छोडना पॉसिबल नहीं हम फोन को छोड ना पॉसिबल नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं आप जिससे मैं काम कर रहे हूं उससे मैं या तो फोन को सुच अप नहीं कर सकते हैं तो एटलिस नोटिफिकेशन को टर्न अफ करें स्टुडेंट्स को भी मैं बताना चाहूंगा यह मेरा पर्सनल एक्सप्रियेंस भी है आप कंसेंट्रेट होकर जो आदे घंटे पढ़ाई करते हैं हाफ एन आओर वह साहएद पांच घंटे जो अन फोकस्ट होके पढ़ते हैं उससे बेठर है मेरे कॉलिज में तो काम किया थ तो मैं भी आपको सजेस्ट करना चाहूंगा आप एटलिस्ट हाफ एन आओर फोकस्ट होके स्टाडी करें और जो आपको नोटिफिकेशन चेंज चेक करना है उसको भी आप प्रोक्तिवल करें जैक्टिवल ने प्रोक्तिवली आप सेडिवल करने सब्सक्राइब मुझे द बना ले उससे मैं चेक परें तो आप देखिए कि आपकी प्रोक्तिविटी बढ़ जाएगी आच्वाएं हेल्दी बॉड़ी एंड माइड काफी लोग के लिए साहरी आव्वियस हो लेकिन कुछ लोग के लिए आव्वियस नहीं होगा जैसे कि मैंने पहले भी बोला है करनी चाहिए जोगिंग करना चाहिए या आप जिम जाहिए लेकिन 30 मिनिट्स वर्क आउट बहुत ज़रूरी है वहीं प्रोक्तिविटी बढ़ सकती है तो ही हमारा ब्रें रिफ्रेस हो जाता है और रिचार्ज हो जाता है और हम अच्छा क्रेटिव काम कर पाते हैं और हमा जैसे कि आप बिना फ्विल के गाड़ी में चला सकते वैसे ही अच्छी साउंड कॉलिटी वाली नींद के बिना आप एक अक्टिव लाइफ नहीं लीड कर सकते हैं आप प्रोडक्टिव नहीं हो सकते हैं अगर आपकी क्वालिटी स्लिप नहीं होती है तो जैसे तैसे करके इदर दर सोना मुझे लगता नहीं हो चाहिए है कि क्वालिटी स्लिप होनी बहुत जरूरी है और मैंने परस्नली फिल किया हुआ है क्योंकि मेरात को जल्दी सोयाता हूं तो मेरी जो स्लिप क्वालिटी काफी अच्छी होती है और ऐसा आप ट्राइ कर सकते हैं आप अगर मेरे इस पांच पॉइंट से आप एग्री करते हैं तो कमेंट जरूर करें अगर आपके वीडियो अच्छी लगी हो तो हिट दा लाइक बटन कोई भी सुजा हो डाउट्स हो क्वेरी जो कमेंट जरूर करें इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो छ में सियु दिन बाइब बाइब